दोस्तों, आप लोगों का TheBooksClub में स्वागत है। मित्रों, आज हम आपके लिए मौलिक अधिकार एवं उससे संबंधित अनुच्छेद एवं पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, जो आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और जो मित्र हमारे नए हैं, जो चैनल पर पहली बार आए हैं वीडियो के माध्यम से, वो अगर वीडियो उनके लिए उपयोगी सिद्ध हो तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलेंगे। और कोशिश ये की जाएगी कि इस वीडियो में इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से समझकर याद कर लिया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? मौलिक अधिकार से रिलेटेड हमारा पहला क्वेश्चन है, समानता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो समानता का अधिकार जो है अनुच्छेद 14 से 18 तक है। समानता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक जो है समानता का अधिकार जो है अनुच्छेदों में वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक। स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक। और जब बात करें समानता की, तो समानता का अधिकार है अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 23 से लेके 24 तक, यानी 23 व 24। अनुच्छेद के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 23 से लेके 24 तक। अगला है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 25 से लेके 28 तक। और नेक्स्ट है, संस्कृति और शिक्षा का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 29 से लेके 30 तक। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो इसका सही आंसर है अनुच्छेद 23 व 24, या कह सकते हैं अनुच्छेद 23 से लेकर 24 तक। फिर पूछ रहा है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक। और संस्कृति और शिक्षा का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 29 से लेकर 30 तक। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 31 से लेकर 35 तक। संवैधानिक उपचारों का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 31 से लेकर 35 तक। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट छह क्वेश्चन थे। इसके बाद हम पंचवर्षीय योजना के विषय में अध्ययन करेंगे। तो कोशिश ये करेंगे पहले छह पॉइंट अच्छी तरीके से एक बार रिवीजन कर लेते हैं, जिससे ये पूरी तरीके से हमारे दिमाग पर बैठ जाएं।
समानता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 14 से लेके 18 तक समानता से रिलेटेड अनुच्छेद हैं। स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 19 से लेके 22 तक स्वतंत्रता के अधिकार से रिलेटेड अनुच्छेदों में वर्णित है। तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 23 व 24 या अनुच्छेद 23 से लेकर 24 तक। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक। और संस्कृत व शिक्षा का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 29 से लेकर 30 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्या है हमारा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 31 से लेकर 35 तक। अब हम आ जाते हैं पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड। पहला क्वेश्चन क्या है, प्रथम पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तो क्या थी? कृषि थी। 1951 से लेके 1956 तक जो पंचवर्षीय पहली प्रथम पंचवर्षीय योजना थी 1951 से लेके 1956 तक, उसकी जो प्राथमिकता थी वो कृषि थी, यानी खेती। अगला दूसरा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तो तीव्र औद्योगिकरण, यानी 1956 से लेके 1961 तक जो है तीव्र औद्योगिकरण से रिलेटेड जो है द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी। अब हम आ जाते हैं तीसरी, तृतीय पंचवर्षीय योजना की क्या प्राथमिकता थी? स्वावलंबी अर्थव्यवस्था। 1961 से लेके 1966 तक जो तृतीय पंचवर्षीय योजना थी उसकी क्या प्राथमिकता थी? स्वावलंबी अर्थव्यवस्था। फिर चौथी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता से रिलेटेड क्या था? आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, यानी उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके 1974 तक। इसके बीच कुछ ड्यूरेशन टाइम था जो उन्नीस सौ छाछठ के बाद सड़सठ अड़सठ पर नहीं था, दो साल का गैप था, फिर उसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर पर शुरू हुआ। तो चौथी पंचवर्षीय योजना की क्या प्राथमिकता थी? आत्मनिर्भरता की प्राप्ति उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके 1974 तक। पांचवी पंचवर्षीय योजना की क्या प्राथमिकता थी? तो गरीब उन्मूलन 1974 से लेके उन्नीस सौ उन्यासी तक, उन्नीस सौ उन्यासी तक। पंच पांचवी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? गरीब उन्मूलन। चलिए इन पॉइंटों को एक बार फिर से देख लेते हैं। पहला क्या था? पहला, प्रथम पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? कृषि थी। कब से? उन्नीस सौ इक्यावन से लेके 1956 तक। द्वितीय पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तीव्र औद्योगिकरण 1956 से लेके 1961 तक। नेक्स्ट आ जाते हैं तृतीय पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? स्वावलंबी अर्थव्यवस्था 1961 से लेके उन्नीस तक। फिर चौथी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? आत्मनिर्भरता की प्राप्ति उन्नीस से लेके 1974 तक। और फिर उसके बाद पंचवर्षीय यानी पांचवी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? गरीबी, गरीब उन्मूलन या गरीबी उन्मूलन 1974 से लेकर उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी तक। ठीक है, अब आ जाते हैं छठी। छठी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या है? रोजगार सृजन 1980 से लेकर 1985 तक। छठी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? रोजगार सृजन 1980 से लेकर 1985 तक। सातवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था 1985 से लेकर 1990 तक। सातवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था 1985 से लेकर 1990 तक। नेक्स्ट देख लेते हैं आठवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? कृषि एवं विकास उन्नीस सौ बानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे तक। आठवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? कृषि एवं विकास उन्नीस सौ बानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे तक। नवी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? न्यायपूर्ण वितरण उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2002 तक। नवी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? न्यायपूर्ण वितरण उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2002 तक। नेक्स्ट देख लेते हैं, अगला पॉइंट देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? दसवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तो सामाजिक न्याय एवं समानता 2002 से लेकर 2007 तक। दसवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? सामाजिक न्याय एवं समानता 2002 से लेकर 2007 तक। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तीव्र एवं समावेशी विकास 2007 से लेकर 2012 तक। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तीव्र एवं समावेशी विकास 2007 से लेकर 2012 तक। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? त्वरित समावेशी विकास 2012 से लेकर 2017 तक। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? त्वरित समावेश, समावेशी विकास 2012 से लेकर 2017 तक। तो छह से फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। छठी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? रोजगार सृजन 1980 से लेकर 1985 तक। सातवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था 1985 से लेकर 1990 तक। फिर आठवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? कृषि एवं विकास उन्नीस सौ बानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे तक। नवी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? न्यायपूर्ण वितरण उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2002 तक। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं अगला, दसवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? सामाजिक न्याय एवं समानता 2002 से लेकर 2007 तक। फिर उसके बाद ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तीव्र एवं समावेशी विकास 2007 से लेकर 2012 तक। और बारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? त्वरित समावेश विकास 2012 से लेकर 2017 तक। तो मित्रों अभी इसको जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं जिससे पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा आपके दिमाग में। और जिन मित्रों ने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए और जो आपके व्हाट्सएप पर ग्रुप स्टडी हैं उनमें शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि आपके बहुत साथी तैयारी कर रहे होंगे तो ये उनके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। समानता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक समानता का अधिकार है। स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक, अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक स्वतंत्रता का अधिकार से रिलेटेड है। अगला देख लेते हैं तीसरा, शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 23 से लेकर 24। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 25 से 28। संस्कृति और शिक्षा का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 29 से 30। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो अनुच्छेद 31 से लेके 35 तक। फिर आ जाते हैं हमारा पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड। प्रथम पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक वो थी कृषि। प्रथम जो पंचवर्षीय योजना थी उससे क्या संबंध था? कृषि से संबंधित था। द्वितीय पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तीव्र औद्योगिकरण उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ तक। दूसरा, तीसरा देख लेते हैं, तृतीय पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? स्वावलंबी अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक। चौथी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? आत्मनिर्भरता की प्राप्ति उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर तक। फिर पंचवर्ष, पांचवी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? गरीब उन्मूलन उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक, उन्यासी तक। नेक्स्ट है छठी पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? रोजगार सृजन 1980 से लेकर 1985 तक। सातवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था 1985 से लेकर 1990 तक। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला, आठवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? कृषि एवं विकास उन्नीस सौ बानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे। नवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? न्यायपूर्ण वितरण उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2002 तक।
नेक्स्ट देख लेते हैं, दसवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? सामाजिक न्याय एवं समानता 2002 से लेकर 2007 तक। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? तीव्र एवं समावेशी विकास 2007 से लेकर 2012 तक। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की प्राथमिकता क्या थी? त्वरित समावेशी विकास 2012 से लेकर 2017 तक। तो मित्रों ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।